जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों 18 अक्टूबर 2019 को सूर्यदेव अपनी राशि परिवर्तित करने जा रहे हैं। सूर्यदेव कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे और इनका जो गोचर होता है वो एक महीने का होता है, यानी एक महीने तक तुला राशि में ये रहेंगे। और इस गोचर का प्रभाव कुम्भ राशि के लोगों पर कैसा पड़ेगा इस वीडियो में हम जानेंगे। सूर्यदेव को सभी नौ ग्रहों का राजा माना जाता है। यही कारण है कि सूर्यदेव की पूजा करने से जीवन में खुशहाली आती है और सूर्यदेव की आराधना करने से हमें जीवन में चुनौतियों का डटकर सामना करने का आत्मविश्वास मिलता है। सूर्यदेव का ये राशि परिवर्तन कुम्भ राशि के जीवन में क्या बदलाव लाने वाला है, चले जानते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो हमारे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, तुला राशि की यदि बात करें तो तुला राशि के लिए सूर्य का ये गोचर इनके नवम भाव में होगा और जो कुंडली का नवम भाव है वो धनु राशि का है। इससे आपके भाग्य को देखा जाता है, लंबी दूरी की यात्राओं को, गुरु को, गुरु तुल्य लोगों के बारे में ये इसके, इस कुंडली के भाव को देखकर विचार किया जाता है। और नौवां भाव जो होता है वो भाग्य का भाव भी होता है। तो भाग्य के भाव में सूर्य का आना आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। हालांकि थोड़ी कठिनाई की कठिनाई तो आपके लिए थोड़ी इस समय रहेगी। परिवार में थोड़ी नोकझोंक इस एक महीने में हो सकती है और स्वास्थ्य को भी आपको इस समय स्वास्थ्य पर ध्यान भी देना होगा। गुस्से की अधिकता अधिक रहेगी। तो ये सूर्य का परिवर्तन आपके जीवन में जो बदलाव है वो मिला जुला लेकर आया है। इस समय आपको अपने पिता की सेहत का ध्यान रखना होगा। पिता की सेहत में गिरावट आ सकती है और उनकी बातों को आपको समझने की ज़रूरत होगी। आर्थिक पक्ष आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन खर्चे अधिक होंगे, जिससे थोड़ी सी स्थिति डगमगा सकती है। तो खर्चों की अधिकता इस समय ज़्यादा बनी हुई है, तो खर्चों पर कंट्रोल करेंगे तो इतनी बड़ी परेशानी नहीं होगी। इस समय विरोधियों से सावधान रहने की ज़रूर आवश्यकता है और इस समय आपको किसी पुराने मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए बेहद अच्छा समय लेकर आएगा। प्रेम जीवन की यदि बात करें तो इस समय आपका गुस्सा आपके प्रेमी को आपसे दूर कर सकता है। तो अगर आप इस रिश्ते को मजबूत बनाए रखना चाहते हैं तो पार्टनर के साथ अधिक से अधिक समय आप बिताएं और उनकी बातों को समझने का प्रयास करें, भावनाओं को आप उनके को महत्व दें। यानी ये जो सूर्य का परिवर्तन है ये आपके लिए आर्थिक रूप से तो ठीक ठाक रहेगा, लेकिन जीवन में कई तरह की उथल पुथल बचा सक, बना सकता है। आप अपनी बातों को गलत तरीके से पेश करके अपने रास्ते में परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। तो वाणी पर आपको नियंत्रण ज़रूर रखना होगा, क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना होगा। इस समय आपकी वाणी में कटुता रहेगी। इस एक महीने के दौरान कुछ समय ऐसा होगा जो आपके लिए बेहद खुशियों भरा रहेगा, कुछ समय ऐसा होगा कि आप एकदम निराश हो जाएंगे। तो किसी भी स्थिति में आपको बहुत अधिक उत्साहित नहीं होना है। जब आप अधिक गुस्से में हो तो आपको अपने गुस्से को कंट्रोल करना है और कोशिश करनी है कि ज़्यादा बातें आप लोगों से ना करें ताकि आप स्वयं को नियंत्रित रख सकें। इसके लिए आप रविवार के दिन एक उपाय ज़रूर करें। आप रविवार को कोई लाल रंग का कपड़ा किसी को दान ज़रूर दें, जिससे जो ये सूर्य का प्रभाव है आपके ऊपर ये कम पड़े और जो जीवन में आपकी वाणी में कटुता है वो थोड़ी कम हो जाए। तो उपाय ज़रूर करें आप सूर्य का। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।